Hello everyone, कैसा हो आप सभी? Hopefully आप बहुत ही अच्छे होंगे So friends, आज मैं आप सभी के लिए एक वीडियो लाई हूँ जिसमें मैं skincare routine के बारे में बता रही हूँ तो चलिए start करते हैं हम अपने वीडियो को वीडियो को start करने से पहले मैं अपने सभी subscribers को thank you कहना चाहती हूँ उनके support के लिए अब start करते हैं हम अपने वीडियो को Friends, इसमें जो मैं skincare routine बता रही हूँ वो मैं normal, oily और dry skin तीनों को ध्यान में रखते हुए बता रही हूँ इस skincare routine को हम start करेंगे face wash से आप जो भी face wash यूज़ करते हो या फिर कोई भी home remedy यूज़ करते हो अपने face को wash करने के लिए आप उससे अपना fish wash कर ले के बाद अपने चेहरे को एक साफ तॉलिये से pad dry कर ले यानि कि आपको rub नहीं रगरना नहीं है ऐसे pad dry करना है जब आपके skin पूरी तरीके से dry हो जाए तब आप उसमे टोनर अपलाई करें आप रोज वाटर को भी एज़े टोनर यूज़ कर सकते हैं टोनर अपलाई करने के बाद उसे उसी तरह 5-10 मिनिट के लिए dry होने के लिए छोड़ दें टोनर को जब आपके skin पूरी तरीके से सोख ले तब उसके बाद आप मॉश्राइजर यूज़ करो आप जो भी मॉश्राइजर यूज़ करते हो उसे आप यूज़ कर सकते हो मॉश्राइजर यूज़ करना बहुत ही जरूरी होता है चाहे हो oily skin हो dry skin हो या फिर combination skin हो इसके बाद कोई अच्छा सा lip balm ले और अपने lips पर apply कर ले इस process के बाद आप अपना regular makeup जो apply करते हो वो आप कर सकते हो पर ये जो सारी चीज़े मैंने बताई ये एक essential चीज़ है healthy and glowing skin पाने के लिए बारी आती है night skincare आप night में बोलेंगे तो सबसे पहले बारी आती है कि makeup को हमें कैसे remove करना है तो सबसे पहले friends मैं ये बताना चाहती हूँ कि अगर आपके skin dry है या फिर normal skin है तो आपके लिए सबसे best होगा coconut oil जी हाँ coconut oil के थुरू आप अपने makeup को remove कर सकते हैं आप उसके लिए pure coconut oil ले और उसे अपने skin पे rub करे रब करने के बाद clean tissue लेके आप उसे post ले अच्छी तरीके से friends आपके skin अगर combination oily या फिर acne prone acne prone में जिनके skin में बहुत सारे pimples आते रहते हैं वो लोग oil का कोई भी oil का use ना करें उससे pimples की समस्या बहुत जादा बढ़ जाती है और oily skin के लिए भी वो अच्छा नहीं है उसके लिए आप wet tissue मिलते हैं market में आप उसे लेके अपना make-up remove कर सकते हैं make-up को अच्छी तरीके से remove करने के बाद आप अपना favorite fish wash लेके अपना fish wash कर ले अच्छी तरीके से उसके बाद आप toner apply कर ले जैसा कि मैंने पहले बताया था आप rose water भी यूज कर सकते हैं वो best toner है इसके बाद normal to dry skin वालों के लिए ये मैं बता रही हूँ कि आप almond oil ले almond oil से अपना face को अच्छी तरीके से massage कर ले circular motion में और फिर 2-3 minute के बाद आप अपने face को पानी से सिप ऐसे दो ले इसके बाद बार याती है oily to combination skin वालों के लिए उनके लिए aloe vera gel है वो aloe vera gel का इस्तमाल कर सकते हैं बट आपको कोई भी oil अपने skin पर अपलाई नहीं करना है इसके बाद बारी आती है हमारी eyes की इसके लिए आप vitamin E की capsule ले जो आपको 5-10 रुपे में market में easily मिल जाते हैं किसी भी medical shop में या आप उसके एक capsule को लेके अपने under eye area में circular motion में massage करें और उसे रात बर इसी तरीके से छोड़ दें इससे आपको बहुत सारे फाइदे होंगे सबसे पहला फाइदा कि आपके आपको के आसपास जो भी dark circle होंगे उनसे आपको चुटकारा मिल जाएगा regular use से और आखों के सामने बहुत हलके महीन महीन wrinkles होते हैं उनसे भी prevent करेगा इसके बाद सबसे last step है वो है lip balm इसके लिए आप petroleum जली का यूज करे best होगा ये था मेरा skincare routine तो कैसा लगा आप सभी को आप comment box में जरूर बताएं for your time and मिलते हैं मेरे next video में तब तक के लिए take care bye bye